एक अमीर बुढिया की आँखों की रोश्णी चली गई वह एक वैद के पास गई और उसे अपना इलाज करने के लिए कहा मुझे तुमसे क्या मिलेगा? वैदराज मेरे पास बहुत कुछ है आप चिंता ना करें अगर मेरी आँखे ठीक हो गई तो मैं आपको उचिती नाम दूँगी परन्तु यदि मुझे दिखाई नहीं दिया तो मैं आपको कुछ नहीं दूँगी ठीक है, मुझे मंजूर है मैं कल से आपके घर आकर इलाज शुरू कर दूँगा वैद ने इलाज तो शुरू किया परंतु उसके घर पड़े अच्छे साजो समान से उसमें लाला चा गया बुढिया को दिखता तो था नहीं उसने घर से एक के कर सारा समान चुरा लिया अब तो उसने बुढिया के घर जाना ही छोड़ दिया था परंतु भगवान के घर देर है अंधेर नहीं अचानक बुढ़िया की आँखे एक दिन ठीक हो गई उसने पिछवाडे में दबा हुआ धन निकाला और फिर उसी तरह बढ़िया जिन्दगी जीने लगी वैध ने तो समझा था बुढ़िया का सारा धन जेवरव लोट चुका था अब उसके पास बचा ही क्या होगा परंतु जब उसने उसी तरह उसकी पुरानी शानो शौकत देखी तो राजदर्बार में उसकी शिकायत कर दी राजदर्बार में बुढ़िया ने माना मैंने कहा था कि मेरी आँखे ठीक हो गई तो मैं भैदराज को इनाम दूँगी परंतु मुझे तो कुछ दिखाई ही नहीं दिया तो इनाम कहेगा परंतु माराज आप ही कहें जब मैंने आँखे खोई तो मेरा घर फरनीचर और सास जजय के समान से अटा पड़ा था परंतु जब मेरी आँखे ठीक हुई तो मुझे मेरे घर में कुछ भी नहीं दिखा जब मुझे कुछ भी नहीं दिखा यहां तक की एक बरतन भी नहीं दिखाई दिया तो ये कैसे कह सकते हैं कि मेरी आँखे ठीक हो गई है अगर ठीक हो गई हैं तो मेरा सारा समान कहा है? राजा ने बुढिया को छोड़ दिया और वैदराज से उसका सारा समान लटाने का हुक्म दिया बच्चों, इस कहाने से हमें यही शिक्षा मिलती है, जैसे को तैसा ही मिलना चाहिए हाथी और भेडिया बहुत पुरानी बात है, किसी जंगल में एक हाथी रहा करता था एक बार जब वैं घूम रहा था, तो रास्ते में भेड़ जो हुआ अच्छा हुआ कहीं किसी देश के एक राजा का वजीर हमेशा यही कहता रहता था जो हुआ अच्छा हुआ एक बार की बात है, एक शिकारी जंगल में से गुजर रहा था उसे एक पेड़ पर कबूत्रों का एक हाथी